नमस्कारम सद्गुरू, अगर पिछले जन्मों जैसी कोई चीज है, तो क्या इस जन्म के लोगों के साथ हमारा कोई पुराना संबंध होता है? मैं ये इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मेरी पत्नी ने आपके साथ कारेकरम करने के बाद मुझसे पूछा था, मैंने तुम से शादी कैसे कर ली? तो, मैंने तुम से शादी कैसे कर ली? मुझे लगता है कि बहुत से लोग ये सवाल पूछ रहे हैं, अगर कोई ये सवाल पूछ रहे हैं, तो आपको खुद को देखना चाहिए, कि आपके साथ क्या चल रहा है? इतने सालों के बात कोई सोच रहे है कि मैंने तुम से शादी कैसे कर ली? आपको सच में खुद की और देखना चाहिए, अपने पिछले जन्मों को नहीं, इस जन्म में आप हैं. तो आप मेंसे कोई भी अगर कोई सोच रहे है कि मैंने तुम से शादी कैसे कर ली तो पिछले जनमों के बारे में मत सोचिए आपको ये देखना होगा कि आप इस जनम को कैसे जी रहे हैं ये बहुत जरूरी है तो मुझे लगता है कि ये सब फिल्मों के कारण ne है मेरे खयाल से नई फिल्मों से ये सब जा चुका है आप सत्तर और असी के दशक की फिल्मे देखकर बड़े हुए इसलिए आप जनम जनम के चक्कर में पढ़े हैं देखिये सबी यंग लोग नई फिल्मे देखते हैं वो जनम जनम की बातें नहीं करते आज कल वो रिष्टों और उनके एक्सपाइरी डेट के बारे में साथी सोच लेते हूँ तो आपकी सत्य की खोज को अगर कमर्शल सिनमा रास्ता दिखा रहा है तब तो आप मुसीबत को घर बुला रहे हैं तो अगर आप किसी के साथ सर्फ तभी रह सकते हैं जब आपको विश्वास हो कि आप कई जनमों से साथ रहे हैं तो ये साथ रहने का बहुत बुरा तरीका है मैं तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ कई जनमों से हूँ ये साथ रहने का बेहुता तरीका है मैं तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि मैं तुम्हारे साथ ही होना चाहता हूँ ये किसी के साथ रहने का एक सुन्दर तरीका है मैं तुम्हारे साथ इसलिये हूँ क्योंकि पिछले तीन जन्मों में अपने जीवन में ऐसी भैंकर चीजें मत पैदा करें प्लीज तो अगर आप तीन जन्मों से साथ हैं तो इसका मतलब है कि अलग होने का समय आ गया है नहीं? लोग हर वक्त मेरे पास इस तरह के सवाल लेकर आते रहते हैं सद्गुरू क्या मैं पिछले जन्म में आपके साथ था? क्या आपको लगता है कि अगर मैं पिछले जन्म में आपसे मिला होता तो मैं फिर कभी दोबारा आपके सामने आना चाहूँगा? मैं आपको बता रहा हूँ कि जो चीज कल हुई थी उसका अभी कोई महत्व नहीं है अभी आप उस चीज को महत्व पून बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो शायद हुई थी आपको पता भी नहीं है जो शायद हुई थी किसी और जन्म में ये तो वही बात हुई जैसे अकसर हर कोई, अपने, स्कूल के दिनों, या पढ़ाई के दिनों के बारे में बात करता है, अरे, वो तो मेरे जीवन के गॉल्डन येज्र थे, हम जानते हैं कि आपके गॉल्डन येज्र कैसे थे, आप हमेचा टेंशन में रहते थे, एक्जाम्स के वक्त आपकी हालत खराब रहती थी आपको अपने टीचर्स से नफरत थी और आप स्कूल जाना ही नहीं चाहते थे अब वो गोल्डन येज लगते हैं क्योंकि अब वो खत्म हो गए च्योंकि अब आपको स्कूल जाने की कोई जरूरत नहीं है इसलिए वो गोल्डन है मेरे ख्याल से आप अपनी शादी के बारे में भी ऐसा ही महसूस करेंगे जब अगर आप अपनी शादी के बारे में उसके टूट जाने के बाद ऐसा महसूस करेंगे तो कोई फायदा नहीं है अगर आप शादिशुदा होते वे ऐसा महसूस करें तो बढ़िया होगा है ना रिष्टा तूटने के बाद आप सोचते हैं सब कुछ कितना बढ़िया था लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है अगर आप शादिशुदा होते हुए ऐसा महसूस कर रहे हैं तो ये बढ़िया है तो अतीत के बारे में सोच कर अपना वक्त बरबाद मत कीजिए मेरी बात मानियें ये फालतू की यादें आपको अपाहिज बना रही है ये आपको अपने दिमाग को एक खोच का ओजार बना कर इस्तिमाल नहीं करने दे रही एक ऐसा ओजार जो जिन्दगी के अनेक आयामों को खोल सके अब आप अब आप उन सारी यादों का बोज उठाना चाहते हैं जिसे दूसरे लोग भूल चुके हैं और अगर वही इकलौता तरीका है जिससे आप अपने पती या पतनी के साथ रह सकते हैं तो ये लोगों के साथ रहने का बहुती बहुदा तरीका है ऐसा मत कीजिए देखिए अगर आप उस इंसान को महत्तों दे सकें जो भी आपके सामने बैठा है वो अभी जैसा है उसलिए इसलिए नहीं कि वो कहीं और क्या थे आज आज की modern societies की यही तो खासियत है हम आपकी इज़त आपके पिता की वज़े से नहीं करते बलकि आप जो हैं उस वज़े से करते हैं आप कौन हैं इस वज़े से आपकी इज़त होती है यह माइने रखता है है न अरे आप आप किसके बेटे हैं आप किसकी बेटी हैं यह माइने नहीं रखता बदकिस्मती से बहुत से लोग आज भी उसी में जी रहे हैं आप कौन हैं यह माइने रखता है आपने अभी खुद को कैसा बनाया है ये माइने रखता है आपके पिता कौन थे ये माइने नहीं रखता राजा महाराजाओं के दिनों से मौडन जमाने तक का सफर ताय करके हम यही बड़ा बदलाव लाए हैं हम थोड़े अस्ट व्यस्ट हैं पर ये एक बड़ा कदम है है न है कि नहीं ये बहुत ही महतुपून कदम है कि कोई मुझसे नहीं पूछता कि तुम्हारे पिता कौन है वो सिर्व ये देखते हैं कि मैं कौन हूँ ये बहुत ही बड़ा कदम है है न पर अगर आप यहां पचास साल पहले आये होते या सौ साल पहले तो कोई आपको देखकर ये नहीं पूछता कि आप कौन है, वो सिर्व ये पूछते कि आपके पिता कौन है, बदलाव आया है, बहुत कुछ बदला है, तो ये पूछना कि आप अपने पिछले जनम में क्या थे, ये तो ये पूछ चीज है तो गड़े मुर्दे उखाडने में अपना समय और जीवन बरबाद मत कीजिए